हेलो दोस्तों, akshay one channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और वीडियो शुरू करने से पहले एक बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इस चैनल पर मैंने ज्वाइन बटन लगा दिया है, जिससे कि आप मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट भी कर सकते हैं। आपका छोटा सा सपोर्ट मेरी बहुत हेल्प कर सकता है और आपकी हेल्प के लिए मैं हमेशा आपका आभारी रहूँगा। वैसे जो लोग चैनल की मेंबरशिप नहीं लेंगे, मैं उनका भी हमेशा आभारी ही रहूँगा, क्योंकि मेरे वीडियो देखकर भी आप मेरी हेल्प ही कर रहे हैं। तो दोस्तों, अब आते हैं अपने आज के वीडियो पर। आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ अपने सब्सक्राइबर्स की भेजी तीन बिल्कुल सच्ची हॉरर स्टोरीज़। पहली स्टोरी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो मुझे झारखंड से रंजीत जी ने भेजी है। तो आगे की घटना मैं आपको अब रंजीत जी के नज़रिए से बताऊँगा। मेरा नाम रंजीत है, मैं झारखंड के जमशेदपुर शहर के परसुडीह इलाके का रहने वाला हूँ और आज मैं आप सबको अपने साथ हुई एक बहुत ही डरावनी घटना बताने जा रहा हूँ। दरअसल ये बात है साल दो हज़ार अट्ठारह की। उस समय अचानक मेरी मम्मी की डेथ हो गई थी, तो हम लोग अपनी मम्मी का अंतिम संस्कार करने के लिए उनकी डेड बॉडी शमशान घाट ले गए थे। हमारे यहाँ एक रिवाज है कि परिवार के किसी भी शख्स की मौत के बाद उसकी अर्थी पर बिछा हुआ सफ़ेद कपड़ा परिवार के ही किसी सदस्य को दस दिन तक पहनना पड़ता है और उन दस दिनों के दौरान वो शख्स तेल और नमक नहीं खा सकता। मैं अपने घर का बड़ा हूँ तो वो कपड़ा मुझे ही पहनना था, लेकिन मम्मी के अंतिम संस्कार के बाद मेरे दोस्तों ने गलती से मेरी मम्मी की अर्थी की जगह किसी दूसरे की अर्थी का कपड़ा मुझे पहनने के लिए दे दिया। इसके बाद दस दिन तक तो मेरे साथ कुछ भी अजीब नहीं हुआ, लेकिन दस दिन बाद जब मेरी मम्मी का श्राद्ध हो गया तब उसी रात से मेरे साथ अजीब अजीब सी घटनाएं होने लगीं। जैसे रात को सोते समय अचानक से मेरा पलंग अपने आप ज़ोर ज़ोर से हिलने लगता था और जब मैं उठकर देखता था तो मुझे अपने कमरे में कोई भी नहीं दिखता था। फिर कुछ दिनों बाद मुझे अपने कमरे से पायल की आवाज़ भी आने लगी। मुझे ऐसा लगता था जैसे कोई औरत पायल पहनकर मेरे कमरे में टहल रही हो, लेकिन जब भी मैं उठकर देखता था तो मुझे अपने कमरे में कोई भी नहीं दिखता था। फिर धीरे धीरे मेरे शरीर पर खरोंचों के निशान भी दिखने लगे। मेरी तो समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये सब मेरे साथ हो क्या रहा है। फिर जब मैंने ये सब बातें अपने घर वालों को बताई तो मेरी सिस्टर मेरी बातों की सच्चाई परखने के लिए एक रात मेरे कमरे में ही सो गई। फिर उस रात दो बजे मुझे अचानक से अपनी सिस्टर की चीखने की आवाज़ सुनाई दी। जब मैंने उठकर देखा तो पाया कि मेरी सिस्टर अपने बेड से नीचे गिरी हुई है और वो रो रही है। मैंने उससे पूछा भी कि क्या हुआ, तुम नीचे कैसे गिर गई? तो उसने रोते हुए बताया कि किसी ने उसका पैर खींचकर उसे बेड से नीचे गिरा दिया। मेरी सिस्टर के इतना बोलते ही मेरा बेड भी बहुत ज़ोर ज़ोर से हिलने लगा। ये देखकर हम दोनों बहुत घबरा गए। मुझे हनुमान चालीसा आती है, इसलिए मैंने तुरंत हनुमान चालीसा का पाठ करना शुरू कर दिया। फिर तुरंत ही सब शांत हो गया।
इसके बाद वो पूरी रात हमने डर के मारे जागते हुए काट दी। फिर अगली सुबह हम लोग एक पंडित जी के पास गए तो उन्होंने हमें बताया कि तुमने अपनी मम्मी की जगह किसी दूसरी औरत की अर्थी का कपड़ा पहन लिया था, इसलिए वो औरत तुम्हारे पीछे पड़ गई थी। इसके बाद उन पंडित जी ने मुझे एक ताबीज़ पहनने के लिए दिया और कुछ अभिमंत्रित सरसों भी दी अपने कमरे में डालने के लिए। फिर इसके बाद सब कुछ ठीक हो गया। तो दोस्तों ये थी पहली स्टोरी और अब आते हैं दूसरी स्टोरी पर। दूसरी स्टोरी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो मुझे गाजियाबाद से लोकेश जी ने भेजी है। तो अब आगे की घटना मैं आपको उन्हीं के नज़रिए से बताऊंगा। मेरा नाम लोकेश है, मैं गाजियाबाद का रहने वाला हूँ और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ अपना एक पैरानॉर्मल एक्सपीरियंस। ये घटना मेरे साथ पिछले महीने तब घटी थी जब मैं कोचिंग से वापस अपने घर आ रहा था। दरअसल मेरा कोचिंग सेंटर मेरे घर से थोड़ा दूर है और मेरे कोचिंग सेंटर तक पहुंचने के लिए मुझे एक गांव से होकर गुजरना पड़ता है। तो पिछले महीने ग्यारह जनवरी को मेरे टीचर ने कोचिंग थोड़ा लेट शुरू की थी, इसलिए कोचिंग से घर वापस आते समय रात हो गई। रात के समय ठंड काफ़ी बढ़ गई थी और अंधेरा भी काफ़ी था। फिर कुछ देर बाद ही मैं उस गांव में पहुंच गया जो कि मेरे घर के रास्ते में पड़ता था। उस समय वो सड़क बिल्कुल सुनसान थी, वहाँ चारों तरफ बिल्कुल अंधेरा फैला हुआ था। ठंड की वजह से मैं भी गाड़ी काफ़ी धीरे चला रहा था। फिर जैसे ही मैं उस सड़क पर थोड़ा आगे बढ़ा, वैसे ही मुझे एक आवाज़ सुनाई दी।
कहाँ जा रहे हो?
वो आवाज़ सुनते ही मैंने अपनी बाइक रोक दी और मैं इधर उधर देखने लगा। चारों तरफ देखने के बाद भी मुझे वहाँ पर कोई भी नहीं दिखाई दिया, तो मैंने सोचा कि शायद मुझे वहम हुआ है। इसके बाद मैं जैसे ही दोबारा अपनी बाइक लेकर चला, वैसे ही मुझे वही आवाज़ फिर से सुनाई दी।
कहाँ जा रहे हो?
वो आवाज़ सुनते ही मैं चौंक गया। मुझे लगा शायद गांव का कोई आदमी मुझसे लिफ्ट मांगना चाहता है। यही सोचकर मैंने अपने मोबाइल का फ्लैश ऑन किया और अपने चारों तरफ नज़र दौड़ाई, लेकिन मुझे वहां अपने आसपास कोई भी नज़र नहीं आया। ये सब देखकर मैं थोड़ा घबरा गया। इसके बाद मैंने फिर से अपनी बाइक स्टार्ट की और वहां से चल दिया। पर जैसे ही मैं पचास मीटर आगे बढ़ा, वैसे मुझे अपनी बाइक के आगे एक आदमी खड़ा दिखाई दिया, जो कि अपनी गर्दन टेढ़ी करके सीधा मेरी तरफ ही देख रहा था। फिर इसके बाद जो कुछ हुआ उससे मैं बहुत ज़्यादा डर गया। दरअसल वो शख्स मेरे सामने इतनी अचानक से आ गया था कि मुझे ब्रेक लगाने का मौका ही नहीं मिला और मैं सीधा उस आदमी से जाके टकरा गया। लेकिन हैरानी की बात ये थी कि उस आदमी से टकराने की बजाय मैं उसके आर पार हो गया। मुझे बिल्कुल ऐसा एहसास हुआ कि जैसे वो आदमी हाड़ मांस का नहीं बल्कि हवा का बना हो। उस शख्स के आर पार होने के बाद मैंने दोबारा से बाइक रोककर इधर उधर देखा, लेकिन मुझे फिर भी वहाँ पर कोई भी नहीं दिखा। इसके बाद मैं वहाँ से बहुत तेज़ी से बाइक लेकर भागा और सीधा अपने घर पर जाकर रुका।
घर पर आते ही मुझे बहुत तेज़ चक्कर आने लगे और मेरा सर भी बहुत तेज़ दर्द होने लगा। फिर मैंने ये सारी बात अपनी मम्मी को बताई तो उन्होंने मुझे हनुमान चालीसा का पाठ करने को कहा। फिर जैसे ही मैंने हनुमान चालीसा का पाठ किया वैसे ही मेरी तबीयत भी ठीक हो गई। फिर इस घटना के बाद जब मैंने उस गांव के लोगों से उस जगह के बारे में पूछा कि क्या ये जगह हॉन्टेड है, तो एक आदमी ने मुझे बताया कि यहाँ पर साल दो हज़ार छह में एक लड़के का मर्डर हो गया था और तब से उस लड़के को कई बार यहाँ के लोगों ने इसी जगह पर भटकते हुए देखा है। दोस्तों, ये जो घटना अभी आपने सुनी ये गाजियाबाद के गोविंदपुरम इलाके के पास की घटना है और मेरे इन सब्सक्राइबर भाई ने मुझे उस सड़क की कुछ फ़ोटोज़ भी खींच के भेजी थी, जो कि आप भी देख सकते हैं। तो अब आते हैं अपनी तीसरी स्टोरी पर। तीसरी हॉरर स्टोरी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो मुझे मथुरा से दीपक जी ने भेजी है। तो आगे की घटना उन्हीं के नज़रिए से। मेरा नाम दीपक दीक्षित है, मैं मथुरा का रहने वाला हूँ और आज मैं आप सबको बिल्कुल सच्ची पैरानॉर्मल घटना बताने जा रहा हूँ। ये घटना मेरे दादाजी के साथ हुई थी। दरअसल ये घटना साल उन्नीस सौ साठ की है। उस समय मेरे दादाजी की उम्र सिर्फ सत्रह साल थी। उन दिनों खेतों में गन्ने की फसल लग रही थी और एक बार रात के समय मेरे दादाजी और उनके बड़े भाई खेत में पानी लगाने गए थे। खेत में ही एक छोटा सा फार्म हाउस भी बना हुआ है। मेरे दादाजी और उनके भाई पानी लगाने के बाद वहीं रुकने वाले थे। तो दादाजी और उनके बड़े भाई खेत में पानी लगा ही रहे थे कि तभी रात के दस बजे मेरे दादाजी और उनके भाई को दो आदमी दिखाई दिए जो कि हाथ में लालटेन लिए हुए कहीं जा रहे थे। दादाजी के भाई को लगा कि ये गांव के ही लोग हैं, इसलिए उन्होंने उन दोनों आदमियों को आवाज़ देते हुए कहा कि अरे भाई, इतनी रात को कहाँ जा रहे हो? उन दोनों आदमियों ने इस बात का कोई भी जवाब नहीं दिया, वो बस अपने रास्ते चलते रहे। फिर कुछ दूर चलने के बाद वो दोनों आदमी हवा में उड़ने लगे। उड़ते उड़ते वो दोनों आदमी पीपल के एक पेड़ के ऊपर जाकर गायब हो गए। उनके हाथों में जो लालटेन थी वो भी उनके साथ ही गायब हो गई। ये सब देखते ही मेरे दादाजी और उनके भाई बहुत घबरा गए। फिर मेरे दादाजी और उनके भाई ने एक एक बीड़ी जलाई और तेज़ी से चलते हुए वो दोनों घर की तरफ निकल गए। घर पहुंचकर उन्होंने सारी बात मेरे परदादा को बताई। तो मेरे परदादा ने उनसे कहा कि उस जगह पर बहुत सालों से भूत प्रेत लगते रहे हैं, इसलिए रात के समय हम भी वहाँ पर कभी नहीं रुकते। फिर मेरे परदादा ने डांटते हुए ही मेरे दादाजी और उनके भाई से कहा कि आज तो तुम लोग मुझे बिना बताए वहाँ चले गए, पर दोबारा कभी भी रात के समय वहाँ पर मत जाना। उस दिन के बाद से मेरे दादाजी कभी भी रात के समय उन खेतों में नहीं गए। पर मेरे दादाजी बताते थे कि दिन के समय भी उस जगह से हमेशा हींग या किसी तेज इत्र की महक आती ही रहती थी।
तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है और लास्ट में मैं बस आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करते हैं तो प्लीज़ जाकर मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, क्योंकि मैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर पैरानॉर्मल और सुपरनैचुरल चीज़ों की असली असली फ़ोटो और असली वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। और दूसरी बात यह कि अगले संडे को जो वीडियो मैं अपलोड करूँगा वो एक असली घटना पर आधारित वीडियो होगा, जिसमें कि असली वीडियो भी मैं आपको दिखाऊँगा। वो घटना इतनी ज़्यादा डरावनी है कि मैं खुद उस घटना को याद करके कांप जाता हूँ और मुझे उम्मीद है कि वो घटना आपको भी पसंद आएगी। तो आपसे मिलते हैं अगले संडे को, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।